मोदी जी ने क्या किया है, सिडनी डायलॉग को वर्चुअल तौर पर अटेंड किया है। सिडनी जो कि ऑस्ट्रेलिया में है, वहाँ पर एक डायलॉग हुआ था और उसी डायलॉग को किसने अटेंड किया है, उसी डायलॉग को मोदी जी ने अटेंड किया है। तो चलिए समझते हैं कि सिडनी डायलॉग है क्या और मोदी जी ने वहाँ पर क्या बात बोली है जो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो सिडनी डायलॉग सबसे इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले हम ये जान लें कि सिडनी डायलॉग है क्या। तो साफ-साफ लिखा है, a world first summit on emerging critical and cyber technologies, यानी जो क्रिटिकल हैं और इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज हैं, जो अत्याधुनिक तकनीकी हैं, उनको लेकर ऑस्ट्रेलिया में एक डायलॉग की शुरुआत की गई है जिसे हम सिडनी डायलॉग कहते हैं। तो इस बात को याद रखिएगा। और एक ऑस्ट्रेलियन स्ट्रेटेजिक पॉलिसी इंस्टीट्यूट है, उसके माध्यम से, यानी A A Australian strategic A S P I एक इंस्टीट्यूट है, ऑस्ट्रेलियन स्ट्रेटेजिक पॉलिसी इंस्टीट्यूट, उसके द्वारा इस डायलॉग की शुरुआत की गई है। ये एक प्रकार का आप मंच समझ सकते हो जहाँ पर दुनिया के देश आकर जो इमर्जिंग, इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज हैं, जो अत्याधुनिक तकनीक हैं, उन पे आकर चर्चा कर सकते हैं। और मोदी जी आए हैं तो मोदी जी ने क्या कर दिया है, मोदी जी ने पाँच इंपॉर्टेंट पॉइंट दे दिया है जो इंडिया के बारे में भी हैं, जिसे की नोट भी बोला जा रहा है। तो हमारे लिए ये जानना जरूरी है कि मोदी जी ने सिडनी डायलॉग में क्या बोला है और क्यों वो इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले मोदी जी ने बात की कि भारत में जो पब्लिक इंफॉर्मेशन इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप हो रहा है उसका एक विशेष महत्व है। दुनिया के बहुत कम देशों में इस प्रकार का इंफॉर्मेशन इंफ्रास्ट्रक्चर आपको दिखाई देगा। मोदी जी ने यहाँ पर जिक्र किया आधार का, कहा गया कि भारत का जो 1.3 बिलियन लोगों का आधार डाटा है वो अपने आप में दुनिया में एक यूनिक है। साथ ही साथ यहाँ पर मोदी जी ने यह भी कहा कि हम अपने 600,000 गांव को कनेक्टिविटी प्रदान करेंगे, ब्रॉडबैंड इंटरनेट प्रदान करेंगे, साथ ही साथ उनको यूपीआई पेमेंट से भी जोड़ेंगे। तो यहाँ पर कहा गया कि हम पब्लिक इंफॉर्मेशन इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत तेजी से डेवलप कर रहे हैं और भारत इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट भूमिका निभा रहा है। साथ ही साथ मोदी जी ने यहाँ पर यह भी फोकस किया कि हम अपनी गवर्नेंस को चलाने के लिए डिजिटल माध्यम का बहुत तेजी से प्रवे-, प्रयोग कर रहे हैं। इसे साफ-साफ डिजिटल गवर्नेंस बोला जाता है। जैसे प्रधानमंत्री जन धन योजना, हमको अपने लोगों का अकाउंट खुलवाना था तो हम किसी भी तरह उनको डिजिटल रूप में लाना चाहते थे तो हमने उनको बैंक से जोड़ा। उसके पश्चात हमको उनकी जा-, जानकारी बैंक के माध्यम से कंप्यूटर पर मिली तो हमें उनके जो भी इंफॉर्मेशन थी हमने उसको डिजिटल फॉर्म में कन्वर्ट किया। साथ ही साथ डिजिटल गवर्नेंस के संदर्भ में एक और बेहतरीन एग्जाम्पल मिल सकता है, कॉमन सर्विस सेंटर, सामान्य सेवा केंद्र। यानी सामान्य सेवा केंद्र क्या होते हैं, सरकार की जो भी टेक्नोलॉजी से या डिजिटल जो भी स्कीम्स होती हैं, जो भी इंफॉर्मेशन होती है, जो भी चीज़ें होती हैं, अगर आपको सरकार की किसी विशेष योजना का लाभ उठाना है और आपको उसके लिए रजिस्ट्रेशन कराना है, ये एक एग्जाम्पल है, तो आप सरकार के सामान्य सेवा केंद्र में या कॉमन सर्विस सेंटर में जा सकते हो और वहां पर सरकार की इस सेवा का फायदा उठा सकते हो। तो ये एक बड़ी खबर है कि मोदी जी ने वहां पर यह भी बोला। साथ ही साथ मोदी जी ने ये कहा कि भारत दुनिया का या दुनिया के सबसे बड़े लार्जेस्ट इकोसिस्टम के या स्टार्टअप इकोसिस्टम के अंतर्गत आता है। मोदी जी ने कहा कि भारत जो है दुनिया का थर्ड लार्जेस्ट इकोसिस्टम है या स्टार्टअप इकोसिस्टम है। यानी इकोसिस्टम का मतलब वहां पर यह है स्टार्टअप को जो फलने फूलने का विशेष अवसर प्रदान करता है। यानी स्टार्टअप भारत में नए नए जो छोटे छोटे उद्योग होते हैं वो आते हैं और यहाँ पर काम करते हैं और उनको हम बराबर सपोर्ट करते हैं। साथ ही साथ मोदी जी ने डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन की बात की और मोदी जी ने कहा कि हम चाहे इंडस्ट्री हो या सर्विस सेक्टर हो, हम धीरे धीरे डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन की तरफ उसमें बढ़ रहे हैं। और इसी क्रम में मोदी जी ने एक मार्केट प्लेस का भी जिक्र किया, गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस, जो हमारी एग्रीकल्चर को ट्रांसफॉर्मेशन के थ्रू डिजिटल फॉर्म में ला रहा है। यहाँ पर आकर गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस, अच्छा ये एग्रीकल्चर वाला नहीं है, वो अलग है। ये गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस क्या होता है कि जब सरकार के मंत्रालयों को या डिपार्टमेंट को किसी चीज़ की ज़रूरत होती है तो इस मार्केट प्लेस से आकर परचेज कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने देखा कि यहाँ पर ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है डिजिटल फॉर्म में। साथ ही साथ मोदी जी ने जो अंतिम बात बोली, कहा कि हम फ्यूचर के लिए भी प्रिपेयर कर रहे हैं, चाहे वो टेक्नो टेलीकॉम टेक्नोलॉजी हो, चाहे वो फाइव जी हो या कोई और जी हो, या मतलब फाइव जी या सिक्स जी हो, या फिर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हो, या फिर मशीन लर्निंग हो, हम इन सब के क्षेत्र में भी काम कर रहे हैं। तो मोदी जी का कुल मिलाकर ये कहना था कि भारत को अब टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में नेग्लेक्ट नहीं किया जा सकता है, और सही बात है, नेग्लेक्ट नहीं किया जा सकता है। क्यों? क्योंकि अगर सिडनी डायलॉग में, जो कि इमर्जिंग टेक्नोलॉजी से रिलेटेड एक डायलॉग है, वहां पर अगर भारत को बुलाया जा रहा है तो इसका मतलब है भारत को नेग्लेक्ट नहीं किया जा सकता है। तो उम्मीद है आप लोग इसको समझ पाए होंगे।